नमस्कार मैं हूँ संतोष गंवार आज निउस 18 के दर्शकों के लिए बेहत खास दिन है क्योंकि आज हम आपके लिए लेकर आए हैं कुछ नया, कुछ अलग, कुछ अनुखा क्योंकि आज से हम शुरू कर रहे हैं छेका सिकसर, आपसे रोज इसी समय पर हम आपको देश दुनिया जहान की हर वो बड़ी ख़बर दिखाएंगे जो आपको जानना बहुत जरूरी है हम आपको बताएंगे कि बिहार जारकंड और देश में क्या चल रहा है, दुनिया संसार में क्या कुछ हो रहा है, खबरे लौ एन ओर्डर से जूड़ी होंगी, खेल जगत से जूड़ी हो सकती हैं, ये सब कुछ हम आपको यहीं बताएंगे कारवार से लेकर श्यरबाजार की एहम जानकारी देंगे और अंत में बॉलिवूट, हॉलिवूट के साथ भोशपुरी की, बॉलिवूट की भी, भोशबूट की भी, सब खबरे हम आपको मनुरंजन की दुनिया की भी यहां पर दिखाएंगे, तो चलिए श्वात करते हैं छेका सिकसर की सरकार के मताबिक बिहार में सारी ही नदिया उफान पर है, 16 जिलों में बाल से हालाद, बद से बत्तर होते जा रहे हैं, रेस्क्यू ऑपरेशन के लिए NDRF की बारे और HDRF की 22 टी में तैनात है, ग्रेम अन्प्राले की रिपोर्ट के मताबिक बिहार में गंडक, बाक्वती, धारधा, गंगा, बूरी, कोसी, अधवारा, कमला, वलान, कमल, महाननदा, पर्मान और फुलहर नदी में पानी खत्रे के निशान के ऊपर चल रहा है, यानि कि खत्रे के निशान के ऊपर बेह रहा है, दो तस्वीरे समाब की टेलिविजन स्क्रीम पर, एक तरफ सडकों पर नाब चलानी पड़ रही है, दूर दूर तक सिर्फ पानी दिख रहा है, और जो सलके हैं वो दरिया में तब्दील हो गई है, और दूसरी तरफ हम पानी का तेश पहव दिखा रहे हैं, किस कदर पानी सैलाब बनकर बह रहा है, और अपनी चपेट में सब कुछ ले जाने को पामदा है, इस दोनों ही तस्वीरे आपको डरा सकती है, परिशान कर सकती है, लेकिन हकीकत यही है, बिहार की जो इस्तिती है, उनको इन दोनों तस्वीरों से समझा जा सकता है, और बाल को लेकर जल संसादन मंत्री विजज़ चौधरी ने कहा है, कि नेपाल में मानसून क इस्तिती और वारिश से हम लोग जादा प्रभावित होते हैं, पानी का वाहब पिछले चार दिनों में बहुत जादा हुआ है। और इसी वीश दिल्ली से बाली खाबर मिल रही है, बिहार के डिप्टिस्यम समराट शौधवी ने केंद्रिय जल शक्ती मंत्पी CR पार्टिल से मुलाकात की, बिहार के बाल के हालात पर उनसे बाच्वीत की, डिप्टिस्यम ने पत्र लिखकर मांग की है, कि कोसिक शेत में भारतिय सीमा में एक बड़े बैराज का निर्माण हो, ये मांग की गई है ताकि जो बिहार को बाल से बचाए जा सकती, उस मुलाकात के दोरान की ये तस्वीरे इस समय आपकी टेलिवीशन स्क्रीन पर है, जिसमें केंद्रिय जल शक्ती मंत्पी नशर आ रहे हैं, और इसक तो कि राष्ट्वे कारकारी अध्याक्ष्ट संज्वे ज्वा ने कहा है कि कोसी में जमा शिल्ट की वजए से हालात बेकाबू हुए है, इससे देखते हुए बिहार सरकार आगे की तयारियों में जुटी है, और बाल के स्थाई समधान में जुटी है यह चैलेंज है, सबसे वज़ा है कि इसको आपस में तूतू मैं मैं नहीं करके, लॉंग टर्म सल्वीशन एक तो जो काम हुआ, विहार सरकार का किया हुआ काम है, कि इतना पानी के आने के बावजूद भी बहुत जगा ब्रीच नहीं हुआ, बहुत जानमाल का सुरक्षा ह हुआ है, लेकिन यह एक आपको signal भी दे रहा है, वोर्ड भी कर रहा है यह पानी, कि फ्यूचर में यह सब जो बराज है, उसके उपर से पानी जा रहा है, तो बराज तो बनाया गया कि इसके नीचे ही पानी जाएगा, गेज लगाया जाता है कहा तक पानी गया, बराज को भी उपर जा रहा है यह सीरियस कंसर्ण है मुझे लगता है कि भारत सरकार में भी जो हम लोग बात रखे हैं जो प्रपोज्ड है कि चार-पांच बराज बनाने का कुछ न कुछ लॉंग टर्म सलुशन इसका करना परेगा उत्तर बिहार को में जब तक बार का निदान नहीं ह जाता है और पढ़ना से बड़ी खबर मिल रही है राजेंद्र सेतू से गुशरने वाले रहागीरों के लिए एहम जानकारी है बाड अनुमंडल के मुकामा से बड़ी ख़बर सामने आ रही है राजेंद्र सेतू पर गारियों की एंट्री नहीं होगी कल 1 अक्टूबर की राज से एंट्री नहीं मिलेगी परसो 2 अक्टूबर की सुभे तक गारियां नहीं चलेंगी राज 10 बजे से सुभे 6 बजे तक ये रास्ता बंद रहेगा मंगलवार राच से बुद्वार सुभए तक बन रहेगा राजेंद्र सेतू उत्तर और मद्विहार को जोडने वाली लाइफ लाइन है मंगलवार राज से बुद्वार सुभै तक बंग रहेगा राजेंद्र से तू पुल पर मरमती कारे को लेकर आवा गमन ठप किया गया है अरबात करते हैं देश बिदेश की बड़ी खबर सियासी गल्यारों से है औरीशा के राजपाल रगबरदास ने दिल्ली पहुचे जिसको लेकर चर्चाओं के बाज़ार अब गर्म है चर्चा है कि क्या रगबरदास जारखंड में विदान सबा का चुनाव लडेंगे पिछले दिनों रगबरदास की मुलाकाच जारखंड के बीजेपी के सहे चुनाव प्रभारी हिमंता विस्वा सर्मा से हुई थी जिसके बाद से ही अटकलेव के बाज़ार जो है वो गर्म है जमशेदपूर इश्ट सीथ पर उम्मीदबार के लिए बीजेपी राय शुमारी में रगबरदास को सबसे ज़्यादा कारिकरताओं के वोट मिले है जारखंड में रगबरदास को बीजेपी का सबसे बड़ा OBC शेरा माना जाता है इधर जेडियूनेता और जमशेदपूर पूर्वी से मौशूदा विधायक सर्यूराय भी दिल्ली पहुँचे है और कॉंग्रेस सद्व्यक्ष मलकारजून खरगे की ओर से प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को लेकर दिये गए बयान पर सियासी घमासान जारी है खरगे की टिपड़ी पर ग्रेह मंत्री अमित चाहा ने आपत्ती जताई और सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म एक्स पर लिखा है कि मलकारजून खरगे ने अपने भाशल में अपमान जनक व्यभार करके खुद अपने नेताओ और अपनी पार्टी को पीछे छोड़ दिया पार्टी कितनी नफरत और डर है कि वे हर समय उनके बारे में सोचते रहते हैं बीजेपी को ये कब समझ में आएगा कि कॉंग्रिस पार्टी नरेंदर मोदी से नफरत नहीं बलकि देश से महबत करती है इसलिए चाहती है कि ये देश मोदी जी की विचारधारा और मोदी जी से मुक्त हो वो प्रधान मंतरी के पद से हटें इए हम चाहते हैं और ये 67% देश भी एई चाहता है जिन्होंने उनको वोट नहीं दिया तो उन से न फरत वो अपने आपको क्या समझते हैं वही है सब कुछ कि उनी से नफरत होगी, उनी से महबत होगी नहीं जी हमें देश से महबत है इसलिए चाहते हैं कि आप साइड मैटी है राशनीती गर्मा गई है भवनातपुर से बीजेपी विधायाग भानुप्रताप शाही ने हिमंत सरकार को खुली चनौती दी है दुर्गा पूजा में डीजे बज़ेगा और दुनिया की कोई ताकत नहीं रोख सकते बानुप्रताप शाही ने कहा है कि मोहर्रम में डीजे बज़ेगा और दुर्गा पूजा में डीजे बज़ाने पर रोख कियो पूजा में डीजे बज़ेगा और दुर्गा पूजा में डीजे बज़ेगा और पूर्बजो की मोक्स की कामना को लेकर गया में विदेश से भी पिंड़दानी पहुंच रहें गया के देवगाट पर विदेश से आये 15 शद्धालों पूरे विदिविदान के साथ पिंड़दान किया इसमें मुख्वरूप से अफ्रीका नाइफेरिया कजाकिस्तान रूस यूक्रेड और यमन से विदेशी तीर्थ यात्री सामिल रहें सभी का पिंददान विदेश्वी तीर्थियात्री के गुरू जी के लोकनात गौड ने कराया इन विदेश्वी महिलाओं और पुर्षों में किसी ने अपने माता पिता पती और बेटे के लिए मोक्ष की कामना के लिए पिंददान किया और अब बात करते हैं लौएन ओडर की और अंगबाद में नक्सलियों की बड़ी साजिशना काम हुई है सुरक्षावलों ने पशरुखिया जंगल में प्लांट किये गए 50 ID बम को बरामत किया मदनपूर में पशरुखिया के जंगलों में ब्लाष्ट किये गए 33 किलो के 3 प्रेशर ID और 47 के इन ID को सुरक्षावलों ने ना सिर्फ बरामत किया बलकि मौके पर ही ब्लाष्ट कराकर उससे डिफ्यूज भी कर दिया गया पचलुखिया का जो जंकल है उर्शी में पचलुखिया पहार से लगभग एक किलोमीटर एरिया के अंदर तीन प्रेशर ID बरामत किया गया जो लगभग 3 से 4 के जी का था साथ में गोगरदर एक पचलुखिया पहार के पास में वहां से 47 यानि 47 के आई डी बरामत किया गया जिसका वज़न जो है लगभग 1 से 2 किलोग्राम था और यह इस तरीके से पूल एक ही दिन में 50 आई डी बरामत किये गया और इसको वहीं पर दिनश्ट कर दिया गया और ब्यार में पुलिस टीम पर हमने थम नहीं रहे हैं खबर है पटना से जहां बुद्धा कालोनी वी थाना पुलिस टीम पर शराब तसक्रों को पकड़ने गई शराब तसक्रों ने पुलिस टीम पर पत्राओं के साथ हाता पाई की साथी पुलिस गाड़ी में भी तोड़ फोर की है पुलिस हमलावरों की पैशान कर रही साथी नौ लोगों को ग्रफतार भी कर लिया गया गिड़ी के सर्या थानाक शेत्र में आपसी विबाद में एक भाई ने दूसरे भाई का घर दिन दाड़े जेसीवी से तोड़ दिया घटना को सिसी टीवी कैमरे में कैद हो गई है जो अब सोशल मीडिया पर तेजी से वाइरल हो रही है पिलिद व्यक्ति ने नियाई की मांग करते हुए मुख मंत्री और गिर्डी उपायुक्त को सोशल मीडिया पर टेग किया है उसके साथ ही उन्होंने सर्या पुलिस प्रशासन पर घटना के प्रती असमवेदन शीलता का आरूप भी लगाया है कि चार दिनों के पूर्व यह जो है दस लाक रूपिया के डिमांड की थे जिसका आवेदन हम सर्य थाना परभारी को दिये थे जब पैसा नहीं दियें तो उसके उप्रांत में आज जो है करीब सावा दो बजे गुंडों के साथ आकर जसीवी के साथ जो है मेरे घहर को तोड़ दिये अज़ो है अज़ो तगली ग्रावट देखने को मिली संसेक्स श्राथी कारूबार में करीब साथ सो पचास अंक लुड़क कर 84,870 के स्तर पर आ गया निफ्टी भी करीब 200 अंक तूट कर 24,980 के स्तर पर आ गया इसके शलते कारूबार के पहले घंटे में ही BSI में लिश्ट्रेट कंपनियों का मार्केट कैम्प करीब दो लाख करोल रुपए घटकार 475 लाख करोल रुपए पर आ गया है सरकार एक अक्टूबर से आधार से जुड़े नियमों में भी बदलाब करने जा रही है अब आधार एन्रोल्मिंट नंबर की जगह पर आधार नंबर डालना होगा इसका मकसद ग्रहक से जुड़ी जानकारी को जल्दी एक्सेस करना है ताकि आधार से लिंक सर्विस में तेज़ी लाई जा सके और किसी भी तरह की दोराओ से भी बचा जा सके